आखिरकार एक लंबे इंतजार के बाद भारत भी उन चुनिंदा देशों के लिस्ट में शामिल हो चुका है जहां पे उस देश का अपना एक Digital Currency भी मौजूद है। जी हां दोस्तों, सही सुना आपने। आज यानी कि 1 नवंबर 2022 को भारत ने अपना, भारत का जो सेंट्रल बैंक है मतलब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने ऑफिशियली तौर पे जो है इंडिया का अपना Digital Currency जो है वो लॉन्च कर दिया है। और दोस्तों जैसा कि आपको पता भी होगा कि जो है 7 अक्टूबर 2022 को रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने इसको लेकर एक अनाउंसमेंट की थी कि जिस तरीके से अब पूरी दुनिया डिजिटल हो रही है, लोग मैक्सिमम से मैक्सिमम ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस कर रहे हैं, यूपीआई का ज़माना है, ऐसे में बहुत सारे विकसित देश ऑलरेडी उनके कंट्री का अपना एक Digital Currency भी है। और चूंकि अभी हमारा एक स्ट्रॉन्ग जो है एक कंपटीशन यहाँ पे चल रहा है क्रिप्टो करेंसी से, ऐसे में गवर्नमेंट का एक प्रोजेक्ट था, गवर्नमेंट का एक आ, कह सकते हैं एक ड्रीम था कि भारत का अपना एक Digital Currency भी लॉन्च हो, और इसको लेकर जो है चीज़ें काफ़ी तेज़ी से एक पायलट प्रोजेक्ट के तहत काम की जा रही थी। और फाइनली जो है दोस्तों आज रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा ऑफिशियली प्रेस नोट रिलीज कर दिया गया है, जिसमें जो है भारत में भी जो अब ऑपरेशन होगा आ, इंडिया का अपना Digital Banking Currency का, और जिसका नाम रखा गया है दोस्तों wholesale. Wholesale मतलब कि ई रूपी वॉलेट, जो कि अभी पायलट प्रोजेक्ट के तौर पे शुरू होने जा रहा है। और जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते होंगे दोस्तों, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने जो है अपने प्रेस रिलीज जो कि सात अक्टूबर 2022 को जारी किया था, जिसमें उन्होंने अनाउंस किया था that Reserve Bank of India will soon commence pilot of pilot project of Indian digital rupees. मतलब कि 7 अक्टूबर को आरबीआई ने इस बात की घोषणा की थी कि हम एक ऐसे प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं जिसमें आने वाले समय में भारत का अपना एक Digital Currency होगा, और इस करेंसी को जो है फाइनली आज डिज़ाइन के तौर पे जो है सारा कुछ लॉन्च कर दिया गया है, ठीक है। और जिसका नाम रखा गया है दोस्तों wholesale सेगमेंट, ठीक है। इस करेंसी का नाम होगा wholesale सेगमेंट, जो कि ई रूपीज वॉलेट के तौर पे काम करेगा और जो कि November 1 2022 से जो है काम करना शुरू कर देगा, ठीक है। इसके बारे में और भी बहुत सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पे जो है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा जो दी गई है। लेकिन यहाँ पे जो मुख्य तौर पे जो यहाँ पे एक पहलू है वो ये है कि 9 बैंक्स, मतलब कुल 9 बैंक्स ऐसे हैं जिनमें State bank of India, ठीक है, Bank of Baroda, Union Bank of India, HDFC Bank, ICICI Bank, Kotak Mahindra Bank, Yes Bank, IDFC First Bank और HSBC Bank have been identified for participation in the pilot. फिलहाल अभी जो ये 9 कुल बैंक हैं वो इस में Digital Currency में अभी भाग ले रहे हैं। धीरे धीरे और भी लगभग जितने सारे बैंक हैं वो इसमें जो है पार्टिसिपेट करेंगे, लेकिन फिलहाल अभी ये जो टोटल 9 बैंक है उन्हीं के कस्टमर को ये बेनिफिट मिलेगा।
The first pilot in digital rupees retail segment e-rupees is planned for launch within a month in select location in close user group comprising customer and merchant. The details regarding operation of e-rupee pilot shall be communicated in due course. मतलब कि आने वाले समय में सरकार की ये कोशिश रहेगी, ये मंशा रहेगी कि पूरे पैन इंडिया लेवल पे जो है इसको ऑपरेशन में लाया जाए। लेकिन फिलहाल अभी ये सीयूजी के तहत, क्लोज यूजर ग्रुप के तहत कुछ एक limited merchants, limited user, limited ग्राहकों को ही ट्रायल बेसिस पे फिलहाल अभी ये डिजिटल रुपीज़ को जो है एक्सपीरियंस करने का मौका मिलेगा। जब भी कोई चीज़ें नई आती है मार्केट में तो पहले उसको ट्रायल किया जाता है, उसके बाद ही उसको मेन मार्केट पे जो है वो उतारा जाता है। सो दोस्तों, आखिरकार जो है फाइनली एक काफ़ी लंबे एक इंतज़ार के बाद भारत भी उन चुनिंदा देशों में शामिल हो चुका है जहां पे अपना एक डिजिटल रुपीज़ है। और यहाँ पे जो है अब लोगों को कैश का किल्लत से आप जो है कैश का जो किल्लत है उससे छुटकारा मिलेगा और साथ ही साथ एक का प्राउड फील होगा कि हम भारत के लोग भी, भारतीय नागरिक भी अब इतना इनोवेटिव हो चुके हैं, इतना एडवांस हो चुके हैं जो कि अपना ऐसा खुद का करेंसी जो है लॉन्च कर रहे हैं। सो गाइज, ये था एक छोटा सा लेकिन बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट। आशा और उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा नॉलेजफुल के साथ साथ आपको बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल EveryDay Banking पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि हम बार बार यूँ ही मिलते रहें। नोटिफिकेशन बेल ऑन कर दीजिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में। जय हिंद।